Hello everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम क्षितिज राय है और आप लोग देख रहे हो Finance With Rai. तो स्टार्ट करते हैं आज के मार्केट एनालिसिस के साथ। पहले हम लोग देख लेते हैं Nifty, फिर आते हैं Bank Nifty की तरफ और लास्ट में देखते हैं दो स्टॉक्स हम लोग इंट्राडे ट्रेड के लिए। तो Nifty में देखेंगे, कल हम लोग की डिस्कशन हुई थी कि यहाँ पे मार्केट थोड़ी सी साइडवेज रह सकती है, थोड़ा सा गैप अप खुलने के बाद। ऑल्दो देखेंगे ऑलमोस्ट मार्केट फ्लैट खुली थी, बहुत बड़ा गैप अप तो नहीं खुला था जितना हम लोग एक्सपेक्ट किए थे, लेकिन फिर भी देखेंगे कि मार्केट अल्टीमेटली साइडवेज ही गई। तो यहाँ पे हम लोग इन लेवल्स के ऊपर एक ट्रेड लिए थे। पहली टारगेट हम लोग को एन वाले लेवल्स का था और फिर दूसरा टारगेट भी लिए थे कप एंड हैंडल के अकॉर्डिंग, क्योंकि यहाँ पे एक देखेंगे कप एंड हैंडल बन रहा था उस समय। फिर इसके ब्रेकआउट के आसपास हम लोग यहाँ पे स्टॉप लॉस ट्रेल करके यहाँ पे लगा दिए थे। तो अल्टीमेटली प्रॉफिट हुआ, बट बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं हुआ, क्योंकि मार्केट जब साइडवेज होती है तो ऐसे ही रिएक्शन होता है। अगर यहाँ पे बैठे रहते तो शायद हम लोग को ये वाला टारगेट मिल जाता, बट स्टॉप लॉस के बाद स्ट्रिक्टली अपना रूल अपना फॉलो करो और वहाँ से निकल जाओ, क्योंकि चांसेस लेने का कोई फायदा नहीं है, खास करके मार्केट जब वॉलेटाइल होती है। तो यहाँ पे रिस्क भी है। फिर उसके बाद देखोगे यहाँ पे पूरा टारगेट भी नहीं मिला जहाँ पे हम लोग लिए थे और मार्केट अल्टीमेटली नीचे आ गई। ऑल्दो हम लोग का डे यहाँ पे प्रॉफिट में ही निकला था। तो ऐसे इसीलिए बोलते हैं कि जब मार्केट थोड़ी सी वॉलेटाइल हो, जब थोड़ी सी खतरनाक हो, तो वो पैसे लेने की कोशिश करेगी। अगर आप स्ट्रिक्टली अपना टारगेट और अपना स्टॉप लॉस फॉलो करोगे, प्रॉपरली उसको, अ, ट्रेल करोगे, अपडेट करोगे और अपने रूल्स के अकॉर्डिंगली चलोगे तो लॉसेस से बचोगे। ऑल्दो थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो सकता है आप लोग कमा भी लो और थोड़ा सा प्रॉफिट आप लोग दे भी दो, बट मैक्सिमम बहुत ज़्यादा लॉस नहीं होगा आपका। तो अभी यहाँ पे देखते हैं कि आज क्या करना है। अभी फिलहाल देखेंगे 15 मिनट टाइम फ्रेम पे आते हैं, तो उसके बाद हम लोग यहाँ पे डिसाइड करते हैं कि करना क्या है। तो मार्केट देखेंगे एक थोड़ी सी साइडवेज गई थी और यहाँ पे जो ये प्राइस एक्शन बना है थोड़ा सा यहाँ पे वॉलेटिलिटी अभी सिग्नल कर रहा है। ऑल्दो अगर मार्केट देखा जाए अगर कल कंटिन्यू करती है लेवल्स के नीचे तो थोड़ा सा हम लोग को शॉर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा ए, मतलब देखेंगे सेलिंग थोड़ी सी फास्ट हो रही है हर बार, और हर सेशन के एंड में यहाँ पे देखेंगे लगातार सेलिंग हो रही है। मतलब बायर्स जो है यहाँ पे वो सस्टेन नहीं कर पा रहे हैं। हर मार्केट को बायर्स यहाँ पे ऊपर ले जाना चाह रहे हैं, बट अल्टीमेटली देखोगे तो यहाँ पे सेलर्स थोड़े से हैवी पड़ रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा शॉर्ट करना हम लोग प्रेफर करेंगे। ऑल्दो इस वीक के एंड में अगर मार्केट गिरती है तो वो हम लोग के लिए ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि मार्केट 3 हफ्ते से लगातार ऑलरेडी गिर चुकी है। तो एक हफ्ता पॉज लेके अगर कंटिन्यू करता है तो वो हम लोग के लिए ज़्यादा बेटर होगा। पर इसका मतलब ये नहीं है कि मार्केट जैसा हम लोग सोच रहे हैं वैसे ही चलेगी। मार्केट चलेगी तो अपने हिसाब से। तो हम लोग को करना क्या है, अगर हम लोग के विशेष मतलब हम लोग के थिंकिंग से थोड़ी सी अलग चल रही है मार्केट, या हम लोग के थोड़े से एक्सपेक्टेशन से मार्केट अलग चल रही है, तो क्वांटिटी कम कर लो, ठीक। तो अभी देखा जाए क्योंकि लगातार मार्केट तीन चार हफ्ते, तीन चार हफ्ते तो बहुत यूजुअली बहुत ही मतलब अनएक्सपेक्टेडली होता है कि मार्केट 4 हफ्ते लगातार गिर जाए। 3 हफ्ते के बाद थोड़ा सा एक पुल बैक लेती है। तो अगर पुल बैक आता है तो अच्छी ये बात है, अगले मंडे से हम लोग तेजी से शॉर्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे ट्यूसडे मतलब कल या परसों ही सेलिंग स्टार्ट हो जाती है तो उसके लिए भी हम लोग तैयार रहेंगे, थोड़ी सी क्वांटिटी कम रखेंगे लेकिन शॉर्ट जरूर करेंगे हम लोग मार्केट, ठीक। तो अभी देखा जाए तो एक इंपॉर्टेंट लेवल है यहाँ पे, और यहाँ पे मार्केट वही चीज़ हुई है, फिर से यहाँ पे लगातार एंड our में लगातार गिरी है बिना किसी रीटेस्टिंग के, बिना किसी पुल बैक के। तो फिर से चांसेस हैं कि मार्केट थोड़ी सी साइडवेज जा सकती है। ऑल्दो अगर इसके नीचे कंटिन्यू करती है तो वहाँ पे एक थोड़ी सी गिरने वाली मार्केट भी आ सकती है। फॉर एग्जाम्पल कि अगर मार्केट यहाँ खुलती है तो स्टॉप लॉस हम लोग सिंपली इस वाले लेवल पर लगाएंगे, क्योंकि अगर यहाँ पे हम लोग स्विंग फॉलो करेंगे तो स्टॉप लॉस इन वाले लेवल पर लगेगा। उतना बड़ा स्टॉप लॉस लगाओगे तो कैपिटल ही उड़ जाएगा तुम्हारा पूरा, ठीक। तो यहाँ पे सिंपल करना क्या है, अगर मार्केट इन लेवल्स पे खुलती है तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा के डायरेक्ट डाउन साइड ट्रेड ले सकते हैं, नहीं तो कंसोलिडेट करके अगर मार्केट नीचे गिरती है तो वो सबसे बेस्ट होगा हम लोग के लिए, क्योंकि स्टॉप लॉस फिर उस केस में हम लोग एक प्रॉपर स्विंग के ऊपर लगा पाएंगे, प्रॉपरली फॉलो कर पाएंगे। अभी के लिए फिलहाल थोड़ा सा आप लोग फिर से हम कहेंगे कि थोड़ी सी अपनी कैपिटल मतलब कम इस्तेमाल करो, थोड़ा सा बचा के रखो। अगर इस समय बच जाएगा तो अच्छे दिन फिर से आएंगे आपके, मतलब अच्छे दिन से मतलब ज़्यादा जिसमें मार्केट ज़्यादा चलती है, वॉलेटाइल कम होती है, एक डायरेक्शन में जाती है। तो फिलहाल अभी हम लोग को बाइंग करनी होगी तो या तो हम लोग यहाँ पे बॉटम से मतलब इन लेवल्स पे खुले तो यहाँ पे, या नीचे गिर के यहाँ तो थोड़ा सा कोई बुलिश सिग्नल बनाए तो उस केस में खरीदेंगे, नहीं तो मार्केट इन लेवल्स के ऊपर निकल जाएगी तभी हम लोग यहाँ पे इसके ऊपर बाइंग करेंगे। टारगेट हम लोग इन वाले लेवल्स के ले सकते हैं स्विंग के 17,200 वाले लेवल्स पे। बस इसका थोड़ा सा देखना, ये वॉलेटाइल है, ऑल्दो बहुत ज़्यादा परेशान करना नहीं चाहिए क्योंकि अब थोड़ा सा ये पास में हो गया, इतना पुराने बगल में होती स्विंग तो थोड़ी सी परेशान करती है, इतने समय पहले मतलब ये थोड़ा सा मतलब नहीं करना चाहिए, ये कंसोलिडेट किया बट इसके बॉटम और टॉप के बीच में यहाँ पे कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो टारगेट आप लोग ये वाले लेवल्स के ले सकते हो, उससे पहले आप लोग बस ये वाला टारगेट ले सकते हो जो कि उससे 40 पॉइंट नीचे है, और कोई परेशानी वाली बात नहीं है यहाँ पे। अब आते हैं बैंक Nifty की तरफ। बैंक Nifty देखेंगे तो बैंक Nifty पे Nifty की तरह है, यहाँ पे नीचे अगर मार्केट गिरती है तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा वेट करेंगे कि यहाँ पे कंसोलिडेट करके नीचे गिरे, नहीं तो इन्हीं लेवल्स को हम लोग एक अपना मान के अपना स्टॉप लॉस नीचे साइड ट्रेल करते जाएंगे। अगर कोई स्विंग बनती है तो वहाँ पे ट्रांसफर कर देंगे हम लोग स्टॉप लॉस, और फिर आते आते हम लोग ये वाले लेवल्स ले सकते हैं बैंक Nifty के अंदर भी। अप साइड की बात करें तो सेम एज Nifty, अगर यहाँ पे मार्केट गिरने के बाद यहाँ पे कोई बुलिश सिग्नल बनाती है तो यहाँ पे हम लोग एक ट्रेड ले सकते हैं अप साइड की, नहीं तो मार्केट को हम लोग को वेट करना पड़ेगा कि ये वाले लेवल्स ब्रेक करें, इसके ऊपर बाय करेंगे, टारगेट इन वाले लेवल्स के होंगे और इन वाले लेवल्स के होंगे, ये दो। अब आते हैं यहाँ पे स्टॉक्स की तरफ। स्टॉक्स पे देखो कि पहला स्टॉक हिंदुस्तान यूनिलीवर है। हम लोगों ने कल डिस्कस किया था कि मार्केट अगर गिरती है तो डाउन साइड के लिए हम लोग उसको फॉलो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा कोई अच्छी ट्रेड मिली नहीं है। और ये भी बोला था कि मार्केट अगर नीचे जाती है या ऊपर भी जाती है थोड़ा सा अपना पोजीशन यहाँ पे बचा के रखना, बहुत ज़्यादा मत लेना, स्टॉप लॉस छोटा लगाना, क्योंकि जब ऐसी सिचुएशन होती है तो मार्केट थोड़ा सा एक मतलब ये जो चीज़ होती है ना कंसोलिडेट, कंसोलिडेट जब करती है तो ये ग्रेविटी की तरह काम करती है, ये इसको नीचे जाने नहीं देगी ना ऊपर जाने देगी, बाहर से ब्रेकआउट होगा वापस नीचे चली आएगी। तो ऐसे सिचुएशन में करना क्या चाहिए, स्टॉप लॉस छोटा रख लो, ठीक। अभी आते हैं आ, मतलब इसमें तो वही सेम चीज़ है, अगर यहाँ पे मार्केट ऊपर जाती है तो अपसाइड की ट्रेड और नीचे आती है तो डाउन साइड की ट्रेड। अभी अडानी की तरफ आते हैं, अडानी पोर्ट्स की तरफ। अडानी पोर्ट देखोगे तो मार्केट यहाँ पे गिर के थोड़ा सा अभी साइडवेज है, तो अगर मार्केट यहाँ से नीचे गिरती है या थोड़ा सा एक पुल बैक लेके एक छोटा सा हेड एंड शोल्डर बनाती है, जो भी केस हो इसके नीचे हम लोग मार्केट शॉर्ट करना स्टार्ट कर सकते हैं। अडानी पोर्ट की बाय करने के लिए रहने देना, बाय करने में थोड़ा सा रिस्क है यहाँ पे, ऑल्दो अगर यहाँ से रिकवर करता है तो एक बड़ा मोमेंटम मिल सकता है। छोटी क्वांटिटी में अगर आप लोग करना चाहो तो करना, लेकिन रिस्क है, ये चीज़ हम पहले से बता दे रहे हैं। फिर से इसके ऊपर मार्केट जाती है तो आप लोग बाय कर सकते हो, टारगेट आपके होंगे सिक्स फिफ्टी के।
एक, एक दो लॉट से ज़्यादा मत लेना, खास करके वो लोग जो एक लाख के एक लाख रुपए जो अपना इस्तेमाल करते हो मान लो कैपिटल के लिए, तो उसमें एक लाख से मतलब एक लाख रुपए है तो एक लॉट से ज़्यादा मत खरीदना पोर्ट्स के। सारे सारे मतलब ऐसा ना हो कि सारे लॉट से लगे खरीदने अडानी पोर्ट्स। स्टॉक्स में यूजुअली बहुत ज़्यादा लॉट आप लोग मत यूज़ किया करो, क्योंकि बड़ा कैपिटल वैसे ही लगता है उसमें, खास करके अगर आपके पास हम कंसिडर कर रहे हैं कि मान लो आपके पास एक लाख है तो एक लॉट खरीदना, दो लाख है तो दो लॉट खरीदना, इससे ज़्यादा मत खरीदा करो स्टॉक में, क्योंकि रिस्क ज़्यादा होती है, लिक्विडिटी कम होती है तो कभी-कभी बेचने में भी दिक्कत हो जाती है। ऑप्शन वालों की बात कर रहे हैं, अगर कैश में ट्रेड कर रहे हो तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, तब तो आराम से फॉलो करो, अपना risk reward proper stop loss लगाओ, प्रॉपर टारगेट लगाओ। इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.